बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं हूं हसान फरीद, आपका फिजिक्स टीचर। स्टूडेंट्स, आप लोग जानते हैं कि हम numericals कर रहे थे, तो आइए अब ज़रा देखते हैं कि रिमेनिंग numericals को किस तरह से सॉल्व करना है। हमारे पास फोर्थ Numerical की स्टेटमेंट मैं आपके सामने लिखता हूं और जो जो डाटा हमें यहाँ पर दिया हुआ है वो साथ साथ लिखते हैं। सबसे पहले वो कहते हैं a venturimeter is measuring the flow of water, it has a main diameter of 3.5 centimetre. ये पहला diameter जो उसने दिया हुआ है 3.5 सेंटीमीटर। अब आपको मालूम है हमारी जो इक्वेशंस हैं इस चैप्टर की, उसमें diameter की बजाय एरिया हर जगह इस्तेमाल होता है, तो हम क्या करेंगे, हम इसी diameter को एरिया में कन्वर्ट कर लेंगे। उसके लिए स्टूडेंट्स आपको मालूम है इस diameter का अगर मैं डी वन बोला है तो इसके एरिया को मैं ए वन बोलूंगा, तो मैं यहीं पर ही इसको एरिया में कन्वर्ट कर रहा हूँ। अब आपको मालूम है इसका एरिया का फॉर्मूला होगा pi r square. Pi r square, तो आर को आर वन कह देता हूँ, लेकिन आर हमारे पास रेडियस है, रेडियस दिया नहीं हुआ। तो अगर मैं रेडियस और diameter का रिलेशन देखूं तो आप लोग जानते हैं कि diameter रेडियस का आधा होता है, हाफ होता है। तो अगर मैं रेडियस की जगह diameter लिखना चाहूं तो मैं इसको लिखूंगा कि diameter डिवाइडेड बाय टू और उसका स्क्वायर, यानी मैंने स्क्वायर एज it is लिख दिया, आर वन की जगह यानी रेडियस की जगह diameter का हाफ लिख दिया। इसको थोड़ा सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ए वन आ जाएगा पाई डी वन का स्क्वायर और टू का स्क्वायर कितना आ जाएगा फोर। लो भाई ये फार्मूला है। अब आप इसमें वैल्यू पुट करें, पाई की वैल्यू 3.14, डी वन कितना है जी, अभी हमने लिखा 3.5 सेंटीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं तो मीटर में बनेगा 0.035, तो ये आ जाएगा हमारे पास 0.035 और उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4। इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि एरिया का आंसर क्या आता है। तो स्टूडेंट्स हमारे पास ये आंसर आया 9.616, हम इसको 9.6 ही कह देते हैं, into ten raise to the power minus four metre square. ये हमारे पास एरिया वन आ गया। ठीक है, आगे चलते हैं। उसके बाद वो कहता है कि नेक्स्ट diameter जो है दूसरे एंड पर वो है वन सेंटीमीटर। अब फिर हमारे पास ये diameter दिया हुआ है वन सेंटीमीटर, इसको तो पहले मैं 0.01 मीटर्स लिख सकता हूँ 100 से डिवाइड करके, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं। अच्छा, अब जरा देखिए यहाँ पर फिर हमें diameter दिया हुआ है तो हमें एरिया चाहिए, तो हम क्या करते हैं इस diameter को डी टू कहते हैं, तो हमें एरिया चाहिए तो हम वही फॉर्मूला दोबारा लगा देते हैं। अब क्योंकि उसको मैं एक दफ़ा सॉल्व कर चुका हूँ, ये फाइनल आंसर आता है तो मैं यही लिखता हूँ pi d square over four. Values put करते हैं, पाई की वैल्यू 3.14, डी टू diameter कितना है 0.01 और उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय 4। तो आइए देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि आंसर क्या आता है। तो 3.14 मल्टीप्लाई बाय 0.01 और उसका स्क्वायर and divided by 4। तो हमारा आंसर आया 7.85 into ten raise to the power minus five, ठीक है। वो कहता है प्रेशर डिफरेंस जो है वो 18 मिलीमीटर मर्करी है। प्रेशर डिफरेंस यानी ये प्रेशर का डिफरेंस है, इसको मैं इधर लिख देता हूँ, ठीक है। P1 minus P2 कितना है, 18 मिलीमीटर मर्करी। अब आपको मालूम है कि एक मिलीमीटर मर्करी में 133 के करीब पास्कल्स होते हैं, तो इस प्रेशर को स्टैंडर्ड यूनिट पास्कल में लाने के लिए मुझे 133 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर ये पास्कल में आ जाएगा। तो ज़रा देखते हैं कि P1 minus P2 का आंसर कितना आता है। तो 18 को मल्टीप्लाई करेंगे 133 से, हमारा आंसर है 2394 पास्कल्स। अच्छा, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आ रही हैं उनको ज़रा मैं हाईलाइट कर रहा हूँ ताकि हमें याद रहे। ये है एरिया 1 है और ये है एरिया 2, ये है प्रेशर का डिफरेंस, ठीक है। और उसके बाद वो कहता है कि what is the speed of water entering the venturi throat. तो उसने बोला है कि वाटर हमारे पास इस वक्त पाइप्स में मौजूद है। अच्छा, वाटर के बारे में वो बताए या ना बताए, उसकी डेंसिटी आपको मालूम होनी चाहिए, 1000 किलोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर होती है, ठीक है। वो बताए या ना बताए, तो वाटर उसने कह दिया, तो उसके बाद हमें मालूम है कि उसकी डेंसिटी जो है वो 1000 किलोग्राम्स पर क्यूबिक मीटर होती है। अब स्टूडेंट्स देखते हैं कि हमें मालूम क्या करना है। तो what we have to find, तो सबसे पहले देखें वो कहता है कि what is the speed of the water. तो we have to find the speed actually. तो हमारे पास स्पीड ऑफ वाटर यानी कि V1 हमें मालूम करना है। अब यहां पर हमारे पास जो रिलेशन यूज होगा वो हम लोग पढ़कर आए हैं पहले, और वो कुछ इस तरह सा कि V1 is equal to A two under root two into P one minus P two divided by rho into A one square minus A two square. ये वही वेंटरी रिलेशन है जो हम लोगों ने थ्योरी में डिराइव किया था। अच्छा, अब जरा देखिए, हमें जस्ट वैल्यूज देखनी है कि हमारे पास क्या सारी चीजें मौजूद हैं। तो क्या P1 minus P2 मौजूद है? बिल्कुल ये मौजूद है। क्या A1 का स्क्वायर यानी A1 मौजूद है? बिल्कुल जी, A1 भी ये मौजूद है हमारे पास, A2 मौजूद है। और इसके बाद हमारे पास रो चाहिए, डेंसिटी चाहिए, तो वाटर की डेंसिटी 1000 होती है, वो भी हमें मालूम है। यानी कि आगे हमारे पास Numerical असल में यहाँ खत्म हो गया, आगे सिर्फ कैलकुलेशंस है, आपको फार्मूला में वैल्यू पुट करनी है और आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो आइए जरा देखते हैं इसको किस तरह से सॉल्व करना है। A2 कितना है जी? A2 है 7.85 into ten raise to the power minus five, ये तो आ गया अंडर रूट के बाहर A2, ठीक हो गया जी, A2 मैंने लिख दिया। उसके बाद 2 है, और मल्टीप्लाई करना है P one minus P two. तो P one minus P two तो मैंने फाइंड आउट किया हुआ है 2 3 9 एंड 4, ठीक है, डिवाइडेड बाय रो, रो 1000 है, ठीक है, डेंसिटी ये रो लिखी हुई मैंने। उसके बाद ए वन और उसका स्क्वायर, ए वन ये है nine point six five, nine point six five into ten raise to power minus four और इसका स्क्वायर। अच्छा माइनस क्या हो रहा है इसमें, ए टू का स्क्वायर, ए टू कितना है seven point eight five into ten raise to power minus five और इसका स्क्वायर। तो बच्चों ये है हमारे पास वैल्यूज पुट करके जो शक्ल बन रही है इसकी। अब ज़रा देखते हैं इसको थोड़ा हम सॉल्व करते हैं। Seven point eight five into ten raise to power minus five as it is, ऊपर टू और two nine two three nine four इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये एक आंसर आ जाएगा फोर सेवन एट एट। बाहर है थाउजेंड, इस ब्रैकेट के अंदर आप देख रहे हैं कि हमारे पास पहले इसका स्केल लेना है तो nine point six five into ten raise to the power minus four का हमें स्क्वायर लेना है। इसका स्क्वायर लेकर आंसर आएगा nine point three into ten raise to the power minus seven, ठीक है, और उसके बाद माइनस करना है, इसका स्क्वायर लेना है, तो इसका स्क्वायर है यानी seven point eight five into ten raise to the power minus five का स्क्वायर लेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट वन इंटू, या तकरीबन राउंड ऑफ करके six point two into ten raise to the power minus nine आ जाएगा। अच्छा जी, अब ज़रा देखिए स्टूडेंट्स, इसको मज़ीद सॉल्व करते हैं, यानी इसको माइनस करके अंदर ब्रैकेट का आंसर निकाल लेते हैं। इसको पहले मैं इधर लिख देता हूँ, ये कैलकुलेशन बाकी मैं इधर कर रहा हूँ। देखें we one तो एज it is है, बाहर क्या लिखा हुआ है seven point eight five into ten raise to the power minus five, ठीक है। इसके बाद अंडर रूट के अंदर है फोर सेवन डबल एट। अब जरा देखते हैं इसका आंसर जो आएगा उसको मैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके ही लिख देता हूँ एक ही स्टेप में, ठीक है। तो nine point three into ten raise to power minus seven में से माइनस करना है हमने 6.2 into ten raise to minus nine को, और जो आंसर आएगा उसको हमने 1000 से मल्टीप्लाई भी कर देना, ठीक है, क्योंकि ये 1000 से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो हमारे पास फाइनल आंसर जो नीचे आया वो है 9.238 into ten raise to the power minus four. अच्छा जी, अब ज़रा सॉल्व करते हैं बाहर, तो 7.85 into ten raise to the power minus five है, इसको डिवाइड करते हैं तो four seven double eight divided by nine point two three eight into ten raise minus four, तो हमारे पास ये आंसर आ जाएगा 5182940 ऑलमोस्ट। अब इसका अंडर रूट लेना है तो इसका अंडर रूट आ जाएगा ये 7.85 into ten raise to the power minus five, इसका अंडर रूट आएगा 2276। तो जी फाइनल आंसर निकालने के लिए इनको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास फाइनल आंसर आ रहा है 0.17 और स्पीड का यूनिट मीटर पर सेकंड होता है। तो अगर आप देखेंगे तो Numerical इतना मुश्किल नहीं है, सिर्फ इसमें जो कैलकुलेशन आगे आती हैं वो कैलकुलेशन में आपसे कोई मिस्टेक ना हो जाए, इसलिए आपने इसको स्टेप बाय स्टेप करना है। अदरवाइज देखें तो आप शुरू से एक ही फॉर्मूला है जो इस्तेमाल हो रहा है, तो Numerical सिंपल है, बस आपने वैल्यूज पुट करके जो उसको सिंप्लीफाई करके आंसर निकालना है उसमें मिस्टेक्स के चांस होते हैं, इसलिए वहां आप लोगों ने केयरफुल रहना है। चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड पर और देखते हैं कि हमारे पास जो नेक्स्ट Numerical उसको कैसे सॉल्व करना है। तो आइए स्टूडेंट जरा देखते हैं इसकी स्टेटमेंट क्या कहती है, और इसकी स्टेटमेंट से जो भी हमें डाटा मिलता है उस डाटा को हम यहाँ पर लिख लेते हैं। एक हेडिंग में दे देता हूँ गिवन डाटा। तो बच्चों वो कहता है a small circular hole six millimeter, six millimeter in diameter. हमारे पास ये diameter है 6 मिलीमीटर, इसको मैं डी कह देता हूँ 6 मिलीमीटर। सबसे पहले आप जानते हैं कि मिलीमीटर से मीटर में लाने के लिए इसको मुझे 1000 से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि एक मीटर में 1000 मिलीमीटर होते हैं, ठीक है। तो ये बन जाएगा 0.006 मीटर्स। अब ये diameter आ गया। अभी पिछले Numerical में मैंने आपको बताया कि diameter हमारे काम की चीज़ नहीं है इन चैप्टर्स के अंदर, ठीक है ना, जो चैप्टर फ्लूइड डायनामिक्स का है वहाँ एरिया ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो एक तरीका ये है कि हम यहीं पर एरिया फाइंड आउट कर लेते हैं। तो उसने बोला सर्कुलर होल, तो सर्कल का जो एरिया होता है वो अभी हम लोगों ने डिस्कस किया पाई डी स्क्वायर ओवर 4 होता है, ठीक है। तो पाई की वैल्यू 3.14, डी का स्क्वायर यानी 0.006 का स्क्वायर डिवाइड बाय 4। तो इसको सॉल्व करते हैं।
तो बच्चों एरिया हमारे पास आ गया है 2.8 into ten raise to the power minus five metre square. ये स्टैंडर्ड यूनिट्स में एरिया आ गया। ये आगे चल के इस्तेमाल होगा, इसलिए आप लोगों ने इसको याद रखना है। अच्छा जी, 14 मीटर बिलो द वाटर, यानी 14 मीटर जो है वो हाइट दी हुई है, इसको मैं लिख देता हूँ 14 metres. The top of the tank is open to air, find the speed of efflux. पहली चीज speed of efflux find out करनी है, तो इधर देखते हैं टू फाइंड क्या क्या चीज मालूम करनी है हमें। एक speed of efflux find out करनी है, और बी पार्ट में the volume discharge per second, volume per second, इसे कहते हैं फ्लो रेट। ठीक है, फ्लो रेट मालूम करना है। फ्लो रेट का मतलब होता है कि एक सेकंड में कितना वॉल्यूम जो है वो फ्लो कर रहा है। ठीक है, अब जरा देखिए तो ए पार्ट पहले हम देखते हैं। ए पार्ट तो बहुत सिंपल है, इनफैक्ट दोनों पार्ट ही इसमें सिंपल है। ए पार्ट में हमें क्या मालूम करना है, वी मालूम करना है। और हम लोगों ने टॉरिसली थ्योरम में पढ़ा था v is equal to under root two G H. तो अंडर रूट टू जी की वैल्यू तो मालूम है सबको 9.8 होती है, और एच जो है वो 14 मीटर्स है। ये सारी वैल्यूज मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल लेते हैं। तो आंसर आया 16.6 मीटर पर सेकेंड। ये हमारे पास स्पीड आ गई। अब जरा देखते हैं कि बी पार्ट को किस तरह से सॉल्व करना है। बी पार्ट में वो कह रहा है कि आप लोगों ने फ्लो रेट मालूम करना है। अब फ्लो रेट के बारे में हम लोगों ने इक्वेशन ऑफ कॉन्टिन्यूटी में पढ़ा, और हमने पढ़ा कि फ्लो रेट जो है वो एरिया और स्पीड का प्रोडक्ट होता है। बड़ी सिंपल बात है, एरिया और स्पीड का प्रोडक्ट। और खुशकिस्मती से एरिया तो मैं पहले ही फाइंड आउट कर चुका हूं ना पिछले स्टेप्स में, और स्पीड अभी हम लोगों ने फाइंड आउट की 16.6, तो ये दोनों वैल्यूज पुट करते हैं और आंसर निकाल लेते हैं। तो एरिया है 2.8 into ten raise to the power minus five, speed है 16.6 मीटर्स पर सेकेंड, तो ये बन जाएगा 4.638 into ten raise to power minus four cubic metre per second. Unit जरा गौर से देखिए, क्यूबिक मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अच्छा इसको मैं सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड में भी ले, लेकर आ सकता हूं। अब आपको मालूम है कि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, राइट? तो एक मीटर क्यूब में सौ का क्यूब सेंटीमीटर क्यूब्स होंगे, ठीक है। हर मीटर में सौ होंगे तो मीटर क्यूब में हंड्रेड की पावर हमें थ्री टाइम्स लेनी पड़ेगी, आ जाएगा टेन की पावर सिक्स सेंटीमीटर क्यूब। तो याद रखिएगा, अगर आप मीटर क्यूब की बजाय सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड में आंसर लिखना चाहते हैं तो आपको टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो four point six three eight into ten raise to power minus four तो पहले ही है ना, इसके साथ आपको टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ये बन जाएगा four point six three eight into ten raise to the power two, क्योंकि माइनस फोर प्लस सिक्स जब ऐड होंगे तो ये प्लस टू बचेगा, तो ये आ जाएगा आंसर सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड में। आप इसको चाहे तो ऐसे लिख लें और चाहे तो टेन की पावर टू को यहाँ से खत्म करके डेसिमल को दो पॉइंट्स आगे ले जाएं तो ये बन जाएगा four six three point eight centimetre cube per second. तो ये है हमारे पास फ्लो रेट का आंसर। तो दोनों जो पार्ट्स हैं वो बहुत आसान थे। चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड पर और देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन को किस तरह से सॉल्व करना। तो आइए स्टूडेंट्स जरा देखते हैं कि जो सिक्स्थ Numerical है उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है और क्या डाटा हमें गिवन है। तो गिवन डाटा की हेडिंग में हम वो सारा डाटा लिखेंगे जो हमें दिया हुआ है। वो कहता है what is the aerofoil lift in newtons. मैंने आपको बताया था कि जो हमारे पास एरोप्लेन का जो विंग होता है, ठीक है, उस एरोप्लेन के विंग पर जो प्रेशर का डिफरेंस होता है उस वजह से एरोप्लेन के विंग पर अपवर्ड एक फोर्स लगती है, उस फोर्स को हम लिफ्ट कहते हैं। ये मैंने विंग को जरा साइड से दिखाया, ये जो इसका अपर पोर्शन है इसको मैं टू कह देता हूँ, जो इसका लोअर पोर्शन है बॉटम सरफेस है उसको मैं वन कह देता हूँ, ठीक है, ताकि ऊपर के वेरिएबल्स के साथ टू लगाऊंगा और नीचे के वेरिएबल्स के साथ वन लगाऊंगा। Due to Bernoulli's principle on a paper plane, ठीक है, कागज से बना हुआ ये प्लेन है जिसका एरिया कितना है zero point zero one metre square, ठीक है, तो ये एरिया है, तो एरिया है zero point zero one metre square. If air passes over the top and bottom surfaces at the speed of 9 meter per second and 7 meter per second, पहले वो टॉप की बात कर रहा है, टॉप पर 9 मीटर पर सेकंड है, टॉप को तो मैंने 2 बोला है ना, तो टॉप पर जो स्पीड होगी इसे मैं v2 कहूंगा, वो 9 मीटर्स पर सेकंड है। तो फिर जो बॉटम पर स्पीड है उसे मैं v1 कहूंगा क्योंकि मैंने बॉटम को 1 बोला हुआ है, ये 7 मीटर पर सेकंड आ जाएगा। Take the density of air as 1.28 kilogram per cubic metre. लो भाई, अब ये सारी चीजें हमारे पास आ गई हैं, जरा देखते हैं कि फाइंड आउट क्या करना है। तो हमें फाइंड क्या करना है, जरा देखें अगर आप गौर से, तो हमें फाइंड आउट करना है एरो, aerofoil lift in newtons, यानी फोर्स मालूम करनी है।
अब जरा देखिए फोर्स का जो हमारे पास फार्मूला है वो क्या होता है। आप लोगों ने देखा कि pressure force per unit area को कहते हैं, P is equals to F over A। लेकिन यहाँ क्योंकि प्रेशर डिफरेंस की बात हो रही है तो P की जगह P1 माइनस P2 लिख देता हूं is equals to F over A। हमें फोर्स चाहिए तो फोर्स को इधर रखते हैं, एरिया उधर जाकर P1 माइनस P2 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो P1 माइनस P2 उधर ऑलरेडी मौजूद है, उसके साथ एरिया मल्टीप्लाई हो जाएगा। एरिया मौजूद है लेकिन P1 माइनस P2 हमारे पास नहीं है। मैं इसे थोड़ी देर के लिए इक्वेशन नंबर 1 कहता हूँ, लेकिन इक्वेशन नंबर 1 में कमी ये है कि P1 माइनस P2 हमारे पास मौजूद नहीं है। लेकिन अगर आपको वेंचुरी रिलेशन याद हो तो वेंचुरी रिलेशन में हम लोगों ने पढ़ा था कि P1 minus P2 is equal to half rho V2 square minus V1 square. तो यहां से P1 माइनस P2 की ये जो वैल्यू है सारी की सारी, ये मैं इधर पुट कर देता हूँ P1 माइनस P2 की जगह। तो जरा देखिए अब ये फार्मूला बन जाएगा, ठीक है, मैं लिख देता हूँ पुट इन इक्वेशन नंबर 1। तो हमारे पास F एज इट इज रह जाएगा, ये है P1 माइनस P2, और P1 माइनस P2 किसके बराबर है, half rho V2 square minus V1 square और इनटू एरिया तो एज इट इज आ जाएगा। अब देखें सारे वेरिएबल्स मौजूद हैं, एरिया गिवन है, V1 और V2 गिवन है और रो भी गिवन है। So just you just have to put the values and you will get your answer. तो अब मैं वैल्यूज पुट करता हूँ, तो हमारे पास 1 ओवर 2 है, डेंसिटी जो है वो 1.28 है, V2 का स्क्वायर, V2 कितना है 9 का स्क्वायर, V1 का स्क्वायर कितना है 7 का स्क्वायर, इंटू एरिया कितना है 0.01। तो बच्चों इसको सॉल्व करते हैं, तो आ जाएगा 1 बाई 2 मल्टीप्लाई 1.28, इनको तो एज इट इज लिख देता हूँ, ब्रैकेट को सॉल्व कर लेता हूँ। तो 9 का स्क्वायर माइनस 7 का स्क्वायर, 9 का स्क्वायर जो है वो 81 होता है और 7 का स्क्वायर जो है वो 49 होता है। तो इनको जब माइनस करेंगे तो आंसर आ जाएगा 32, ब्रैकेट का आंसर आ गया 32 और आगे 0.01 है। इन सारी चीजों को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। तो फाइनल आंसर है 0.2 न्यूटन्स। तो ये वो फोर्स है जो उस एरोप्लेन के विंग पर अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगी और इस फोर्स की वजह से वो एरोप्लेन को लिफ्ट मिलेगी और वो हवा में रहेगा। तो चलते हैं फर्स्ट बोर्ड पर और देखते हैं कि जो हमारे पास लास्ट Numerical इसको कैसे सॉल्व करना है। तो आइए स्टूडेंट जरा देखते हैं कि सेवेंथ यानी कि लास्ट Numerical जो है उसकी स्टेटमेंट क्या कहती है और उसमें क्या-क्या डाटा हमारे पास गिवन है, उसको हम इस हेडिंग में लिखेंगे और फिर देखते हैं कि वो हमसे पूछ क्या रहा है।
और इसको सॉल्व कैसे करना है, आंसर कैसे निकालना है, तो ज़रा देखिए। सबसे पहले गिवन डाटा देखते हैं। During a wind storm a 25 metre per second wind blows across the flat roof of a small home. एक घर की छत के ऊपर जो हवा की स्पीड है आंधी या तूफान के वक्त वो है 25 मीटर पर सेकेंड, तो मैं उसको V2 कह देता हूँ। Find the difference in pressure. लो भाई, फाइंड के सामने मैं लिख रहा हूँ P1 minus P2, pressure का डिफरेंस फाइंड आउट करना है, right? Between the air inside the home and the air just above the roof, assuming the doors and windows of the house are closed. उसने क्या बताया, विंडोज जो है और डोर्स जो है वो क्लोज है। पता है ये क्यों बताया? क्योंकि अगर ये क्लोज होंगे तो अंदर तो हवा नहीं चलेगी, तो अंदर जो है रिलेटिवली स्पीड हवा की ना होने के बराबर होगी, तो हम जीरो लिखेंगे। ये असल में इसलिए बता रहा था। डेंसिटी ऑफ एयर उसने बताई है कि 1.28 kilograms per cubic metre. This question is very easy. You just know need to know one formula and that formula is Venturi relation. Venturi relation क्या कहता है? P1 minus P2 is equals to half rho V2 square minus V1 square. This is the same formula we have used in previous numerical. तो ये हमारे पास जस्ट वैल्यूज पुट करनी है आपने। रो 1.28 है, V2 का स्क्वायर यानी 25 का square minus V I V one, V one zero है। तो बस आपको इसको सॉल्व करना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो आंसर देखते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारे पास P1 minus P2 400 आ जाता है और आपको पता है इसका जो स्टैंडर्ड यूनिट ऐसा यूनिट है वो पास्कल है। तो यहाँ हमारा चैप्टर नंबर 6 यानी कि फ्लूइड डायनामिक्स अपने इख्तिताम को पहुंचता है। अब स्टूडेंट्स हम स्टार्ट करेंगे next time chapter number 7 which is about oscillations. आपसे भी इंशाल्लाह मुलाकात होगी नेक्स्ट लेक्चर में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।